हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 9 सितंबर और आज के इस वीडियो में हम 9 सितंबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे। कल के क्वेश्चन का रिवीजन कर लेते हैं। कल हमने पढ़ा था कि recently prime minister Narendra Modi Indonesia की राजधानी जकार्ता में आसियान भारत सम्मेलन में पार्टिसिपेट करने पहुंचे हैं। रिसेंटली जिम्बाब्वे के क्रिकेटर हीथ स्ट्रीक का रिसेंटली निधन हुआ है। ओडिशा के कोरापुट के कालाजीरा और रायगढ़ा शॉल को जीआई टैग मिला है। दुनिया का पहला पोर्टेबल हॉस्पिटल ये गुजरात में निर्मित किया गया है, आरोग्य मैत्री क्यूब। एनसीईआरटी ने यूनेस्को के सहयोग से स्वास्थ्य पर आधारित जो किताब है लेट्स मूव फॉरवर्ड, ये कॉमिक किताब है जो कि जारी की गई है। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता यानी कि लिटरेसी डे 8 सितंबर को मनाया गया। मालवी मिशन जो कि शिक्षा मंत्रालय की पहल है। रिसेंटली आईआईटी जोधपुर ने वायु गुणवत्ता के लिए कोड नामक उपकरण है जो कि विकसित किया है। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के महानिदेशक ये मनीष देसाई बन गए हैं। सभी क्वेश्चंस हम लोगों ने कल पढ़ लिए थे। देखिए आज सैटरडे है, आज तो वैसे हफ्ते की लास्ट क्लास ही हम कहेंगे क्योंकि संडे के दिन हम वीकली रिवीजन करते हैं, तो कल के दिन हम मंडे टू सैटरडे के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का रिवीजन कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल। हाल ही में किसके द्वारा चाइना और पाकिस्तान की सीमाओं पर मेगा सैन्य अभ्यास जिसका नाम है त्रिशूल, इसका आयोजन किया गया? तो इसका आयोजन रिसेंटली किया गया है भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयर फोर्स के द्वारा। यदि आप देखें तो इंडिया का नक्शा और इधर कंधे पर बैठा हुआ चाइना और इस तरफ बैठा हुआ पाकिस्तान है। इतना तो बेसिकली आपको मालूम ही है कि मैक मोहन लाइन है जो कि भारत और चाइना के बीच में अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाती है। मैं स्पष्ट लिख देती हूँ ताकि आप जब पीडीएफ पढ़ें तो आपको समझने में आसानी हो। तो मैक मोहन लाइन ये किसके किसके बीच सीमा बनाएगी? भारत और चाइना के बीच में। और यहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो रेखा है अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है, इसका नाम हो जाएगा रेड क्लिफ रेखा। तो दोनों ही आप याद रखेंगे। तो भारतीय वायुसेना द्वारा चाइना और पाकिस्तान की सीमाओं पर ये जो मेगा सैन्य अभ्यास है त्रिशूल, इसका आयोजन 10 दिनों तक 4 सितंबर से 14 सितंबर तक आयोजित किया जाएगा। और नई दिल्ली में 8 से 10 सितंबर तक जी ट्वेंटी होना है, इसी के सम्मेलन के अनुरूप इसका आयोजन किया जाना है, ठीक है। और ये अभ्यास लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर के साथ साथ पंजाब सहित उत्तरी भारत का जो क्षेत्र है ना, यहाँ विभिन्न स्थानों पर आयोजित किया जाएगा। इसमें राफेल, मिराज 2000, एस यू थर्टी एम के आई जैसे लड़ाकू विमान पार्टिसिपेट कर रहे हैं। यहाँ यदि मैं बात करूं इंडियन एयर फोर्स की, तो इंडियन एयर फोर्स डे जो कि मनाया जाता है 8 अक्टूबर को, और इसके जो महानिदेशक हैं ये हो जाएंगे विवेक राम चौधरी। यदि मैं बात करूं थल सेना की, इंडियन आर्मी की, तो ये 15 January को अपना स्थापना दिवस मनाता है। और इसका प्रभार कौन संभाल रहे हैं? ये संभाल रहे हैं मनोज पांडे।
फिर यदि मैं बात करूं भारतीय नौसेना की, तो ये 4 दिसंबर को अपना स्थापना दिवस मनाता है और इसका प्रभार कौन संभाल रहे हैं? आर हरि कुमार। ऑप्शन फोर में है इंडियन कोस्ट गार्ड, भारतीय तटरक्षक बल, ये एक फरवरी को अपना स्थापना दिवस मनाता है। और यदि आप करंट से अपडेट रहते हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि इंडियन कोस्ट गार्ड के महानिदेशक का पदभार अभी हाल फिलहाल में राकेश पाल ने संभाल लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में ब्रिटेन के किस शहर ने खुद को दिवालिया, दिवालिया का मतलब होता है बैंक करप्ट, ये घोषित किया है। तो ब्रिटेन का जो शहर है बर्मिंघम, इसने रिसेंटली खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है। ब्रिटेन का ये दूसरा सबसे बड़ा शहर है। यहाँ कुल नौ सौ चौवन मिलियन डॉलर के समान वेतन के दावे जारी होने के बाद सभी गैर जरूरी खर्च बंद कर दिए गए और इसने खुद को बैंक करप्ट घोषित किया गया है। बर्मिंघम में ना जो स्थानीय अधिकारी है, इन्होंने महत्वपूर्ण सेवाओं को यहाँ पर बंद कर दिया है क्योंकि उन्होंने परिषद को प्रभावी रूप से, यानी कि पैसा ही नहीं है, कहाँ से पूरा मैनेजमेंट होगा, तो यहाँ लाखों पाउंड की वार्षिक बजटीय कमी के कारण ये क्राइसिस का सामना कर रहा है ब्रिटेन का शहर, जिसके कारण इसने खुद को बैंक करप्ट घोषित कर दिया है। आप यूरोप के नक्शे में ये देख सकते हैं यूके, जिसकी कैपिटल ये हो जाएगी लंदन। लंदन ये बसी हुई है टेम्स नदी के किनारे। Currency pound sterling. Prime minister यहाँ के ऋषि सुनक हो जाएंगे, कंजर्वेटिव पार्टी के हैं और ये भारतीय मूल के हैं, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन में ना मैंने ब्रिटेन के कुछ अन्य शहरों के नाम लिखे हैं, कुछ ना कुछ आपको करंट से रिलेट यहाँ हो जाना चाहिए। जैसे कि बर्मिंघम की यदि हम बात करें तो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का आयोजन यहीं पर किया गया था, जिसमें कि मैंने आपको बताया भी था टॉप पर ऑस्ट्रेलिया था, इंडिया इसमें चौथे स्थान पर था 61 मेडल के साथ। ऑप्शन बी में है लेसेस्टर। लेसेस्टर में एक क्रिकेट स्टेडियम का नाम गावस्कर के नाम पर रखा गया है, एक मैदान का नाम सुनील गावस्कर के नाम पर। लंदन के बारे में यदि मैं बात करूं तो ये तो मैंने बताया ये टेम्स नदी के किनारे बसा हुआ है। अभी जो ट्रैफिक इंडेक्स रिलीज किया गया था ना, दुनिया में सबसे अधिक ट्रैफिक ये लंदन में ही बताया गया था, दूसरे स्थान पर इसमें बैंगलोर को रखा गया था। अच्छा, मैनचेस्टर शब्द आपने पहले भी सुना होगा। मैनचेस्टर जो यहाँ है ब्रिटेन में है, ये किस लिए प्रसिद्ध है? सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध है। ये जीके का प्रश्न है, सूती कपड़े के लिए प्रसिद्ध है। तो चलिए एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछती हूँ कि वैसे ही भारत में कोई स्थान है जो कि सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध है, तो यदि आपके एग्जाम में पूछा जाए कि भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, तब आप आंसर क्या करेंगे? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीन दिवसीय काठमांडू कलिंग साहित्य महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है ललितपुर, जो कि है नेपाल में।
इसका उद्घाटन नेपाल के विदेश मंत्री एनपी सऊद ने किया है। भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और श्रीलंका के साहित्यकार इस महोत्सव में शामिल हुए हैं। सभी देशों के कलाकारों ने अपनी कला का प्रदर्शन किया, साथ ही अलग अलग पुरस्कारों से इन्हें पुरस्कृत है जो कि किया गया है। भारत के नक्शे में ये है नेपाल की लोकेशन। नेपाल की राजधानी वैसे ना काठमांडू है, और काठमांडू में किसका हेडक्वार्टर आपने याद रखा है? सार्क का, South Asian Association for Regional Cooperation का। करेंसी यहाँ की हो जाएगी नेपाली रुपया। और यहाँ के प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर अभी हाल ही में बनाए गए हैं। देखिए जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर बने हैं ना, ये बने हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड। मुझे हालांकि यहाँ पर मेंशन कर देना चाहिए था, लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। पुष्प कमल दहल यहाँ के प्राइम मिनिस्टर बने हैं। प्रेसिडेंट के रूप में रामचंद्र पौडेल की नियुक्ति की गई है। एक एक्सरसाइज मैंने आप लोगों को बताई थी जो कि भारत और नेपाल के बीच में होने वाली जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। इसका नाम क्या हो जाएगा? सूर्य किरण एक्सरसाइज। दुनिया की जो सबसे ऊंची चोटी ना, माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट ये आप नेपाल में ही पढ़ते हैं। हालांकि नेपाल में ना इसे सागर माथा के नाम से जाना जाता है। इस पर सबसे अधिक बार चढ़ाई कामी रीता शेरपा ने की थी, टोटल 26 बार, टोटल 27 बार है। फिर एक कामी रीता शेरपा के बराबर में ही ये उपलब्धि पसांग देवा शेरपा ने कर ली है। तो यहाँ से आप रिलेट कर सकते हैं। जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में ब्रिक्स समिट इस साल का हो रहा है, जिसमें कि भारत की तरफ से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने पार्टिसिपेट किया है। कोलंबो श्रीलंका में पहली बार कर्नाटक कल्चरल फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। और यदि मैं बात करूं दिल्ली, भारत की राजधानी, इस साल का जी ट्वेंटी समिट ये दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। इसी से मिलता जुलता सवाल मैंने आगे ऐड कर दिया है। अठारहवें क्रम का जी ट्वेंटी समिट है जो कि इस साल भारत होस्ट करने जा रहा है। कई एग्जाम में इसकी थीम बार बार पूछी जा रही है, याद रखिए। वसुधैव कुटुंबकम की तर्ज पर एक पृथ्वी, एक परिवार और एक भविष्य, यानी कि वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर इसकी थीम है, आप रट लीजिए। जी ट्वेंटी ना बेसिकली ये यूरोपीय यूनियन और 19 देशों का समूह है। 19 देश तो ठीक है, लेकिन यूरोपीय यूनियन में ऑलरेडी 27 मेंबर कंट्री आती हैं और इसके अलावा 19 देशों का ये समूह हो जाएगा जी ट्वेंटी। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन दिल्ली में किया जा रहा है, लेकिन किस बिल्डिंग पर? तो ये भारत मंडपम में। देखिए अब यहाँ पर कंफ्यूज करने वाला है कि इंडिया मंडपम में लिखा हुआ है, भारत मंडपम भी, क्योंकि ये करंट का ही सवाल है कि भारत का ऑफिशियली इंडिया इस्तेमाल नहीं किया जाएगा शब्द इसके लिए, ये भारत ही किया जाएगा। तो भारत मंडपम में रिसेंटली इसका आयोजन है जो कि किया गया है।
यह international exhibition cum convention centre है, जिसे भारत मंडपम नाम दिया गया है। ये कन्वेंशन सेंटर की रीडेवलपमेंट की लागत 2700 करोड़ रुपए है। 7000 से ज्यादा लोग इसमें बैठ सकते हैं, इतनी कैपेसिटी है इसमें। और इस कन्वेंशन सेंटर में 3000 व्यक्तियों के बैठने की कैपेसिटी वाला एक एम्फी थिएटर भी है, जो कि तीन पीवीआर थिएटरों के बराबर है। मीटिंग रूम में 100 लोग एक साथ बैठ सकते हैं। लगभग साढ़े पांच हजार से अधिक वाहनों की पार्किंग की फैसिलिटी यहाँ पर है। सरकारी agency India trade promotion organisation यानी कि आईटीपीओ का यह कॉम्प्लेक्स है, जो कि वन टू थ्री यानी एक सौ तेईस एकड़ में फैला हुआ है। तो इसका आयोजन भारत मंडपम जो कि दिल्ली में है यहाँ पर किया गया है। और इसी भारत मंडपम में यदि आप रिलेट करेंगे तो दुनिया की सबसे बड़ी नटराज प्रतिमा का उद्घाटन प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया है। ये कल मैंने आप लोगों को करंट अफेयर में बताया था। ये जो डी जी ट्वेंटी समिट शुरू हो चुकी है दिल्ली में, इसमें शेरपा का नाम क्या है? शेरपा का नाम है अमिताभ कांत। अमिताभ कांत ना ये नीति आयोग के पूर्व सीईओ हैं। अच्छा, शेरपा शब्द इसका क्या मतलब हुआ? जैसे अभी अभी जस्ट मैंने नाम लिया था कामी रीता शेरपा, पसांग देवा शेरपा, नेपाल के गाइड है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर सबसे ज्यादा बार चढ़ाई की। तो शेरपा शब्द ना वहीं से आया है। शेरपा यानी कि गाइड करने वाला, गाइड करने वाला टर्म ही शेरपा कहलाता है। तो शेरपा एक तरह से इस आयोजन को लेकर के देश के भीतर सभी एजेंसीज और विदेशी एजेंसीज के बीच में सामंजस्य बनाने का मुख्य काम करता है। तो ये नीति आयोग के पूर्व सीईओ अमिताभ कांत जो कि इसके लीड है, मतलब कि इसके शेरपा हैं। अमित शाह हमारे गृह मंत्री हैं। इन्होंने ना कुछ समय पहले ही श्रीनगर में शांति की प्रतिमा स्टेच्यू ऑफ पीस का उद्घाटन किया था। आ, हमारे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में जीएसटी भवन की आधारशिला रखी थी। ठीक है। और नरेंद्र मोदी जी की यदि मैं बात करूं तो इनसे रिलेटेड तो बहुत सारे करंट अफेयर के फैक्ट हैं, जैसे कि रायसीना डायलॉग यहाँ से हम रिलेट कर लें। रायसीना डायलॉग आप जानते ही ये दिल्ली में आयोजित किया गया था, जिसमें कि मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुई थी इटली की prime minister Giorgia Meloni, Giorgia Meloni. आगे चलते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना इसकी शुरुआत की है? तो रिसेंटली इसकी शुरुआत है अभी हाल ही में ओडिशा गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। और इस योजना के तहत मतलब कि ये योजना का लाभ वे सभी छात्र ले सकेंगे जिन्होंने बारहवीं बोर्ड में सत्तर प्रतिशत से लेकर के पचास यानी कि सेवेंटी परसेंट से एटी फाइव परसेंट जिनके आए होंगे, है ना। तो छात्र छात्राएं दोनों ही इसमें शामिल होंगी। तो इससे फाइनेंशियली हेल्प दिया जाएगा जो कि इनके हायर एजुकेशन में, इनके आगे की शिक्षा में हेल्प कर सकेगा।
जो चीजें मैंने बताई मैं पीडीएफ में मेंशन कर दूंगी। यदि मैं बात करूं ओडिशा की राजधानी, इसकी भुवनेश्वर, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, राज्यपाल गणेशी लाल है। अभी कल ही तो हमने देखा था करंट अफेयर में कि काला जीरा और रायगढ़ शॉल को जीआई टैग मिला। यहाँ की पहली एआई न्यूज एंकर लीसा, नुआखाई कृषि महोत्सव है, मो आवास योजना, जगन्नाथ रथ महोत्सव और भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम जिसकी बैठक क्षमता बीस हजार दर्शकों की है, यह है बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम राउरकेला में है। FIH men's hockey world cup का आयोजन यही किया गया, विजेता इसमें जर्मनी रहा था। इंपॉर्टेंट यहाँ के दो नेशनल पार्क आप रिलेट कर सकते हैं, एक हो जाएगा सिमलीपाल नेशनल पार्क और एक हो जाएगा भीतरकनिका नेशनल पार्क। यही स्थित है हीराकुंड बांध जो कि महानदी पर है, ये भारत का सबसे लंबा नदी बांध हो जाएगा। अच्छा, एक एक और चीज जो मैंने बताया कि महानदी पर बांध है, तो महानदी का उद्गम उड़ीसा से नहीं होता ना। पहले तो मैं नेशनल पार्क लिख दूं जो आगे पीछे हो गया था, सिमलीपाल और भीतरकनिका। तो मैं जिस महानदी का डिस्कशन कर रही हूँ ना, ये उत्तर उत्तर प्रदेश सॉरी छत्तीसगढ़ में ना रायपुर के पास जो सिहावा पहाड़ी है वहां से महानदी का उद्गम होता है। अब यदि हम ऑप्शंस के थ्रू बात करें तो राजस्थान में अभी हाल ही में इंदिरा गांधी फ्री मोबाइल योजना की शुरुआत की गई है। यदि मैं बात करूं मध्य प्रदेश की तो ई स्कूटी योजना की शुरुआत, और तमिलनाडु में तमिलनाडु की ऐसी कौन सी योजना जो कि हाल फिलहाल में मुख्यमंत्री मुफ्त नाश्ता योजना जो कि चर्चे में थी, ये आप रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, हाल ही में जम्मू विश्वविद्यालय में अपनी तरह के पहले सामुदायिक रेडियो को उद्घाटन जो कि किया गया है। यहाँ के जो उपराज्यपाल है मनोज सिन्हा, तो जम्मू विश्वविद्यालय के चौवनवें स्थापना दिवस के मौके पर इन्होंने सामुदायिक रेडियो को उद्घाटन किया है। जम्मू विश्वविद्यालय में यूटी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के 2020 के क्रियान्वयन के यूजीसी यूजीसी द्वारा नोडल विश्वविद्यालय इसे घोषित किया गया है रिसेंटली। यदि मैं बात करूं मनोज सिन्हा की तो ये जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं। यदि मैं बात करूं बीडी मिश्रा की, रिसेंटली ये लद्दाख के उपराज्यपाल बनाए गए हैं। अमित शाह तो ये हमारे गृह मंत्री हो जाएंगे, जिन्होंने अभी मैंने जस्ट बताया ना कि श्रीनगर में इन्होंने स्टेच्यू ऑफ पीस का उद्घाटन किया। इसके अलावा इन्होंने बलिदान स्तंभ का भी उद्घाटन श्रीनगर में ही किया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन है जो कि जीएसटी परिषद के भी अध्यक्ष होती हैं। अगरतला में किसका उद्घाटन? जीएसटी भवन की आधारशिला उन्होंने रखी है। आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप के लिए इस साल जो होगा भारत होस्ट करेगा, इसके लिए स्पॉन्सर है महिंद्रा ग्रुप। आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल 1909 इसका फॉर्मेशन ईयर है। दुबई यूएई हेडक्वार्टर है, ग्रेग बार्कले अध्यक्ष है। और आपको मालूम ही है कि इस साल Bharat ICC men's world cup host करने जा रहा है और इसका जो आयोजन है मतलब कि ओपनिंग सेरेमनी जो होगी ना, ये गुजरात में जो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है ना, दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम, यहाँ से चार अक्टूबर से इसकी शुरुआत कर दी जाएगी। अंतिम प्रश्न, टाटा स्टील शतरंज इंडिया महिला रैपिड टूर्नामेंट में जो विजेता रही अभी 2023 में, ये रही हैं दिव्या देशमुख, ये शतरंज से रिलेटेड है। मैंने कल आपसे पूछा था आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास को recently global finance centre central banker report में कौन सी रेटिंग मिली है, तो इन्हें वन प्लस यानी वन प्लस यानी ए प्लस की रेटिंग मिली है। मध्य प्रदेश में पहली सोलर सिटी का उद्घाटन किया गया है, आ, लेकिन किस शहर में किया गया है? शहर में चार ऑप्शन है आपके सामने, लिख सके तो चारों के बारे में डिटेल में बताइएगा। हम मिलेंगे कल रिवीजन क्लास में। Thank you so much.